ये लहलहाते खेत हमारे देश की उन्नती की निशानी है और इस उन्नती के पीछे किसानों का बड़ा योगदान है आज हिंदुस्तान की टोटल वर्कफोर्स में करीब 55% किसान है और उन पर निर्वर है देश की 140 करोड की जन्ता मतलब भया किसान है तो हम है पर पिछले कुछ सालों में मौसम के अन्प्रेडिक्टेबल बिहेवियर के कारण किसानों को खेती में बहुत नुकसान सहना पड़ा उन्हें जरूरत है एक ऐसे सल्यूशन की जो दे उपज की गैरंटी ताकि नुकसान हो कम और उतपादन हो ज्यादा और ये सल्यूशन है शैलेंद्र और आनंद का पाथ ब्रेकिंग इनोवेशन फसल और ये बन गया है किसानों के लिए बरदान आज फार्मर्स के लिए एगरिकल्चर के ट्रेडिशनल ग्यान पर भरोसा करना दिन बदिन मुश्किल होता जा रहा है क्योंकि जब से क्लोबल बॉब्मिंग का खत्रा बड़ा है तब से क्लाइमिट चेंज के कारण मौसम का अनुमान लगाना नामुम्किन सा हो गया है आप के जरिये वेदर, सॉयल, इरिगेशन, डिजीज़ और पेस्चिसाइड्स की समय से जानकारी देता है ताकि किसान टाइम से एक्शन ले सकें और अपनी फसल की उपज को बढ़ा सकें पर भाई सहाब, खेती ही क्यों? खेती में ऐसे इनुवेशन का आईडिया आया कहां से? शिमला मिर्च की खेती क्यों फेल हुई? ये समझने के लिए इन्होंने काफी दौड भाग की, कई किसानों से भी मिले और सालों की रिसर्च के बाद उन्हें इस प्रॉबलम का सल्यूशन टेक्नोलोजी में मिला अब फार्मर्स को उनकी सारी प्रॉबलम्स का सल्यूशन घर बैठे बैठे एक मोबाइल आप के थुरू मिल जाता है फसल एक सेंसर बेस सिस्टम है जिसे एक बार खेत में इंस्टॉल कर दिया तो इसकी टेक्नोलोजी 24 घंटे 365 दिन खेत को अब्जर्व करती है ये सॉइल मॉइस्चर, सॉइल नूट्रियंट लेवल, वेदर फोर्कास्ट, क्लाइमेट बेस्ट डिजीज़, आपकमिंग पैस्ट थ्रेट्स को साइन्टिफिकली एनलाईज करके किसानों को एप के जरिये इनफार्म करती है यानि की फार्म में होने वाली प्रॉब्लम्स को पहले ही प्रेडिक्ट कर लेती है ताकि किसान समय से एक्शन ले सके इस दिन को इस प्लॉट में 10 लीटर पानी डालना है और रिस्क अफ दिस पर्टिकलर डिजीज इस वेरी हाई दिस इस दो मोस्ट आप्टिमम टाइम तो टेक आ खिमिकल स्प्रेड और बायोलोजिकल स्प्रेड वाटनाट फसल आप की एक्यूरेट जानकारी से खेतों में पानी की खपत पहले के मुकाबले हो जाती है करी 50% तक कम पैस्सिसाइड्स की कॉस्ट भी हो जाती है लगबग आधी और उपज 40% तक बढ़ सकती है और आज की तारीक में फसल की टेकनोलोजी इंडिया की 44,000 एकर जमीन पर यूज हो रही है और इन में से एक किसान है चेतन नंदन जो अनार और ड्रागन फ्रूट की फार्मिंग करते हैं 15-22 केजी ओ-म जी शेलेंद्र भाई वैसे फसल के लिए आपके फ्यूचर प्लैंस क्या है I think to us, the next four to five years, we want to reach a few million hectares We also want to find a way to democratize the technology in the way telecom was democratized That you suddenly woke up one day and you had a company which literally changed the fate of this country I think that is what our ambition is फसल सिर्फ एक आइडिया था जिसने अपनी सक्सेस से प्रूव कर दिया कि खेती को अनुमान नहीं, जरूरत है विग्यान की इस पाथ ब्रेकिंग टेकनोलोजी और इसके इनोवेटर्स को OMG का सलाम